Hello welcome back traders, नमस्ते आप सभी का एक वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। ट्रेडर्स, इस वीडियो में हम निफ्टी बैंक निफ्टी की वीकली एनालिसिस करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि हमारे दोनों इंडेक्स कहां पर जा रहे हैं, आगे का प्राइस एक्शन क्या हो सकता है। दरअसल अभी ग्लोबल न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव आ रही है, जिस कारण हमें मंडे को भी गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलेगी। तो मंडे की कंप्लीट एनालिसिस ना हम सुबह वाले स्ट्रीम में ही करने वाले हैं, तो वो आप सुबह साढ़े आठ बजे स्ट्रीम जरूर ज्वाइन करेगा। लेकिन अभी वीकली एनालिसिस कहते हैं, कुछ लोग बोल रहे हैं मंदी आने वाली है, इन्फ्लेशन बहुत बढ़ गया है, इंटरेस्ट रेट हाइक हो रहा है, तो इकोनॉमी डाउन जाएगी, जिससे मार्केट पे इफेक्ट पड़ेगा। तो जो सारी चीज़ें हैं ना, उनका चार्ट पर क्या प्रभाव पड़ सकता है वो हम देखने वाले हैं, क्या इफेक्ट हो सकता है। तो यहाँ निफ्टी बैंक निफ्टी का वीकली चार्ट मैंने ओपन कर लिया। ब्रीफली मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा, वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं खींचने वाला हूं मैं ये, तो ध्यान से सुनिएगा, जो भी पॉइंट्स रहेंगे इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो ये वीकली चार्ट अगर हम खोलते हैं ना निफ्टी बैंक का, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, स्टार्ट करते हैं। वीकली चार्ट अगर हम खोलते हैं तो आप देखोगे नीचे से एक ऐसी ट्रेंड लाइन बन के आ रही है, ठीक है, ऊपर की तरफ से, मतलब यहाँ से आप देखोगे तो एक ऐसी ट्रेंड लाइन आ रही है जिसमें मार्केट ने कई बार रेजिस्टेंस लिया हुआ है और नीचे से जो ट्रेंड लाइन आ रही है उसमें कई बार सपोर्ट लिया हुआ है। तो एक तरीके से कहीं ना कहीं राइजिंग वेज पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। तो जो राइजिंग वेज पैटर्न होता है ना, आप देखो मार्केट ऊपर जा रहा है और यहाँ पर आके अगर एक राइजिंग वेज पैटर्न बनता है इस तरीके का, तो ऐसा माना जाता है कि यहाँ से ब्रेकडाउन आ सकता है और मार्केट का फर्स्ट टारगेट वहाँ होता है जहाँ से मार्केट ने राइजिंग वेज को बनाना स्टार्ट किया था। तो अगर हम उस हिसाब से देखते हैं ना, तो उस हिसाब से देखने से मतलब क्लियर आइडिया नहीं लग पाएगा, उस हिसाब से तो यहाँ पे टारगेट होना चाहिए, बट जनरली मार्केट्स इतने ज़्यादा डिप करने वाले नहीं है, तो उसका कोई चांस यहाँ पर नहीं बनता है। लेकिन पॉसिबल टारगेट्स क्या हो सकते हैं ना, मैं अब आपको वो समझाने की कोशिश करता हूँ। तो आज के लिए जो ज़रूरी, मतलब इस एनालिसिस को समझने के लिए सबसे ज़रूरी होगा हमारे लिए डेली चार्ट, मतलब ये वीकली चार्ट और इस वीकली चार्ट में ट्रेंड लाइन और प्लस एक चीज़ जो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। तो ये ट्रेंड लाइन आप लोग देख रहे हो कैसी ट्रेंड लाइन आ रही है, और इसके साथ मैं एक टूल ऐड करना चाहूँगा जिसको हम फिब टूल कहते हैं। ट्रेडर्स, आज मैं फिब टूल वाली वीडियो डालने वाला था, फिब टूल की वीडियो कंप्लीट रेडी हो गई थी, लेकिन जब मैं अपलोड कर रहा था तो अपलोड के टाइम कोई मिस्टेक हो गया, मेरे से गलती हो गई एक, जिस कारण से वो वीडियो प्रॉपर्ली अपलोड हो नहीं पाई, तो उसमें एक दिक्कत आ गई अभी। तो वो दिक्कत दूर करके मैं मंडे या वेडनेसडे तक फिब की वीडियो डाल दूंगा, मे बी वेडनेसडे तक शायद मैं वो वीडियो आपको अपलोड करके दे दूंगा, ठीक है। तो मैंने वीडियो बना ली, बना, बना ली थी अपनी तरफ से, बट थोड़ी सी गड़बड़ हो गई, रियली सॉरी फॉर that. चलो अब यहाँ पर देखो, ये फिब टूल अगर मैं लगाता हूँ बॉटम से लेके टॉप तक अगर हम फिब टूल को लगाते हैं तो यहाँ पर आप देखोगे ये 0.2 का एरिया है, ये 0.3 है, ये 0.5 है, ये 0.6 है। मतलब जो ये वाली जोन है ना, ये हमारी कहीं ना कहीं गोल्डन जोन है। और जनरली ऐसा देखा जाता है, मतलब आप चार्ट पीछे करके देखोगे तो कई बार जब मार्केट में ऐसी रैलीज आती है ना, मार्केट 0.5 लेवल को टेस्ट करने आता है नीचे की तरफ। और अगर मैं यहाँ से देखूँ, अगर मैं यहाँ से लेके यहाँ तक का भी फिब लगाता हूँ ना, तो भी 0.5 लेवल टेस्ट नहीं हुआ था। लेकिन अगर यहाँ से लेके यहाँ तक लगाऊं तो भी 0.5 टेस्ट नहीं हुआ था। तो अब मैं अगर यहाँ से लेके यहाँ टॉप तक लगा रहा हूँ ना, तो इस बार भी 0.5 टेस्ट होगा या नहीं होगा ये कह पाना मुश्किल है। लेकिन अगर प्रीवियस एग्जांपल्स देखे जाए तो कई बार मार्केट में ऐसा हुआ है कि 0.5 का लेवल टेस्ट हुआ है। जनरली आप जैसे इस रैली को कंसिडर करो, मार्केट यहाँ से यहाँ तक रैली करके ऊपर की तरफ गया था, अगर मैं इस रैली पे आपको फिब लगा के दिखाता हूँ, यहाँ से लेके यहाँ तक, तो आप एक चीज़ देखना, यहाँ से लिया मैंने, यहाँ से लेके मैंने यहाँ तक फिब लगाया, तो आप यहाँ भी देखोगे मार्केट 0.5 वाले जोन को टच करने नीचे की तरफ आया था, उसके बाद इसने ऊपर की रैली स्टार्ट करी थी। सिमिलरली अगर मैं आपको और पीछे के एग्जाम्पल्स दिखाऊं, जैसे कि मान लो ये रैली है, अगर इस रैली में हम यहाँ पर फिब टू लगाते हैं तो इस रैली में भी आप देखोगे 0.5 का लेवल टेस्ट हुआ था मार्केट में। तो जनरली सारे 0.5 के लेवल्स टेस्ट हुए हैं, लेकिन इस बार वाली जो रैली है ना वो इतनी स्ट्रांग आई थी कि 0.5 का लेवल अभी तक टेस्ट नहीं हुआ है। तो अगर 0.5 का लेवल देखते हैं तो वो 30,000 के आसपास हमें देखने को मिलता है। तो अगर मार्केट में बियरिशनेस आती है ना, अगर बियर, मैं बार बार अगर अगर कह रहा हूँ क्योंकि मार्केट अभी बियरिश हुआ नहीं है, मार्केट ने ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन किया नहीं है, मार्केट यहाँ से ऊपर निकल सकता है। तभी मैं कह रहा हूँ कि अगर बियरिशनेस आती है तो हमें फाइनल टारगेट 30,000 के आसपास, 30,000, 28,000 के आसपास इस जोन के आसपास देखने को मिल सकता है। लेकिन ये बहुत दूर की बात है, ये अभी इतना जल्दी नहीं होने वाला। तो जल्दी का कौन सा टारगेट हमें मिलेगा वो आपको मैं बताता हूँ, और वो लेवल है हमारा 38,000 का। अभी मार्केट 40,000 चल रहा है, मार्केट 2,000 पॉइंट नीचे गिर जाए ये कोई बड़ी बात नहीं, ये गिर सकता है। तो जो शॉर्ट टर्म का टारगेट डाउन साइड में हमें मिल सकता है ना वो 38,000 का मिल सकता है। अब ये कैसे, वो आप देखो, यहाँ पर मैं इस वाले स्विंग को पकड़ के फिब यूज करने वाला हूँ। ये सब मैंने समझाया हुआ है उस वीडियो में, वो जब वीडियो आएगी तब आप जरूर देखना उसको। देखो यहाँ पर मुझे एक स्विंग दिखता है, ये स्विंग का बॉटम है, ये स्विंग का टॉप है। तो अगर मैं बॉटम से लेके टॉप तक दोबारा फिब को ड्रॉ करता हूँ ना, यहाँ से लेके यहाँ तक, तो आप एक नोटिस करोगे कि 0.5 का जोन, ये 0.5 का लेवल है, 0.5 का लेवल और जो बड़े टाइम फ्रेम की फिब का 0.2 का लेवल, मतलब ये वाली जो जोन है हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। और ये जोन कौन सी है, 38,000 की जोन है। और प्लस एक चीज़, अगर मार्केट यहाँ से गिरता है तो ये ट्रेंड लाइन भी कहीं ना कहीं मार्केट को 38,000 के आसपास ही मिलने वाली है। तो इसीलिए कुल मिला जुला के बैंक निफ्टी में आप एक लेवल ध्यान में रखना 38,000। अगर मार्केट चाहे ना तो 38,000 पर सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ निकल सकता है। अब मैं आपको एक बार डेली चार्ट में ले चलता हूँ और समझाता हूँ कि 38,000 का जो लेवल है वो चार्ट के हिसाब से भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप देखोगे ना तो ये जो 38,000 वाली जोन बन रही है, यहाँ पर मार्केट ऑलरेडी दो बार सपोर्ट ले चुका है। तो मार्केट जब दोबारा यहाँ पर आएगा तो सपोर्ट लेने की गुंजाइश रहेगी और मे बी सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर की ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकल जाए। अब ये बाद की बातें हैं, अब मार्केट यहाँ पर होल्ड करके क्या इसको ब्रेक डाउन करेगा, इसको ब्रेक डाउन करता है तो 30,000 के टारगेट्स खुल जाएंगे नीचे के लिए, और अगर ऊपर निकलता है तो फिर नया हाई हमें देखने मिल सकता है अब 44,000 के ऊपर जाके। तो ये है मतलब फिलहाल की एनालिसिस। अब थोड़े और छोटे टाइम फ्रेम में आप एनालाइज करोगे, डेली टाइम फ्रेम में, तो अभी मार्केट क्या कर रहा है ना, एक market clear cut down trend में बना हुआ है। यहाँ पर मार्केट में एक भी प्रीवियस हाइस टूटे नहीं है, ऊपर से इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन तो आ रही है बट ये टूट ही नहीं पा रही है। और मंडे को भी गैप डाउन यहाँ कहीं देखने मिल सकता है। तो अगर मंडे को भी मार्केट फिसलता है ना तो जो इमीडिएट सपोर्ट है हमारे पास वो थर्टी नाइन पाँच सौ का ही है। तो थर्टी नाइन पाँच सौ के ऊपर ऊपर अगर रहता है तो थोड़ा साइडवेज रहेगा, बट थर्टी नाइन पाँच सौ के नीचे जैसे ये आप देख रहे हो इतनी बड़ी बड़ी रेड कैंडल, तो एक या दो बड़ी रेड कैंडल्स आपको थर्टी नाइन फाइव हंड्रेड के नीचे भी देखने मिल सकती है। मतलब एक पैनिक सेलिंग का सिनेरियो हमें बनता हुआ देखने को मिल सकता है। तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि थर्टी नाइन पाँच सौ के नीचे फिसलता है तो एक फास्ट मोमेंटम हमें मिलेगी। वो मोमेंटम मे भी इसको यहाँ कहीं के लेवल्स के आसपास ले आए, जैसे आप देखोगे यहाँ कहीं भी गैप्स वगैरह पेंडिंग है तो पहला यहाँ कहीं के आसपास लेके आए, फिर हमें यहाँ कहीं के पास थर्टी एट थाउजेंड के आसपास मार्केट आता हुआ दिख सकता है और फिर यहाँ पर क्या पता हमें एक बाउंस बैक देखने को मिले। तो ये तो हो गई हमारी बैंक निफ्टी की एनालिसिस। अब आते हैं निफ्टी पे। निफ्टी का चार्ट आप देखोगे तो जो निफ्टी में रैली आई थी ना वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आई थी। बैंक निफ्टी में रैली फिर भी थोड़ी स्ट्रेट रिट्रेसमेंट के साथ आई थी, बट इसमें कोई भी रिट्रेसमेंट हमें देखने को मिला ही नहीं है। अगर इसमें मैं टॉप से बॉटम में फिफ्थ ड्रॉ करता हूँ ना तो आप देखोगे मार्केट 0.236 को बस एक बार टच करने आया था, उसके बाद मार्केट नीचे आया नहीं। तो अगर इस बार भी मार्केट नीचे आता है और यहाँ कहीं से एक ट्रेंड लाइन बन रही है मार्केट के आसपास, तो मार्केट अगर इसको ब्रेक डाउन करता है, मतलब 16,000 का लेवल, अगर 16,000 का लेवल ब्रेक डाउन होता है तो फिर नीचे के लिए हमें 15,000 या मतलब ये 15,000, 14,000, फिर 13,000 के आसपास के लेवल्स देखने मिल सकते हैं। तो मतलब 30,000 का जो मुझे ऐसा लग रहा है 13,000 का वो फाइनल टारगेट होना चाहिए इन निफ्टी। बैंक निफ्टी का हमने डिसाइड कर लिया 30,000 फाइनल टारगेट हो सकता है, लेकिन अभी मार्केट 38,000 के आसपास रुकने की कोशिश करेगा। तो सिमिलरली यहाँ पर भी सिक्सटीन थाउ-, 16,000 के आसपास आके मार्केट को थोड़ा सपोर्ट लेना पड़ेगा, थोड़ा रुकना पड़ेगा, लेकिन फाइनल टारगेट 13,000 का भी हमें देखने को मिल सकता है। अब अगर मैं इसके डेली चार्ट में चलता हूँ, आपको डेली चार्ट में सिचुएशन बताता हूँ, तो सेम सिचुएशन बनी हुई है। मार्केट एक बार भी अपने प्रीवियस हाइस को ब्रेक नहीं कर पाया है, लेकिन यहाँ पर पहले मार्केट में कुछ ऐसी गिरावट आ रही थी, अब मार्केट में कुछ इस प्रकार की गिरावट आ रही है। तो यहाँ पे मार्केट एक एक्सपेंडिंग चैनल में नीचे की तरफ बढ़ रहा है। तो अब देखते हैं ये चैनल एक्सपेंड होके कहाँ तक जाता है। मार्केट को एक इमीडिएट सपोर्ट जो मिलने वाला है वो 16,800 के लेवल के आसपास मिलने वाला है, और मार्केट में अगर ये लो टूटता है तो फिर से एक हल्की पैनिक सेलिंग हमें देखने को मिल सकती है, जो मार्केट को 17,000 और फिर 16,800 तक लेके आ सकती है। तो ये है हमारी इस बार की वीकली एनालिसिस। आपको एनालिसिस कैसी लगी आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और क्या मैं वीकली एनालिसिस की वीडियोस बनाते रहूँ वो भी ज़रूर बताइएगा। और एक चीज़ मैं, मैं नोटिस कर रहा हूँ कि बहुत दिनों से कि आप लोगों को वीडियो चैनल पे आसानी से मिलती नहीं है ना, तो मैं प्लेलिस्ट बनाने वाला हूँ और वो प्लेलिस्ट बना के मैं शेयर कर दूंगा आपको, या फिर आप चैनल पे आके देखना, सारी वीडियोस को प्रॉपर्ली ऑर्गेनाइज कर दूंगा ताकि कोई भी टॉपिक पे आपको वीडियो देखनी हो ना वो आपको मिल जाए। जनरली लगभग सारे टॉपिक पे मैंने वीडियो बना रखी है, लेकिन एक तरीका मैं और आपको बता दे रहा हूँ। मान लो आपको कोई भी टॉपिक पे वीडियो देखनी है, मान लो आपको वीडियो देखनी ओवर ट्रेडिंग पे, तो आप सर्च करो ओवर ट्रेडिंग, मतलब जो यूट्यूब का सर्च बॉक्स होता है, और उसके आगे लिख दो आप Fearless Trader Shivam, या फिर आप शिवम मिश्रा लिख दो, पर ये लिखना ज़्यादा सही रहेगा चैनल का नाम, तो आपको मेरी वीडियोस दिख जाएंगे, फिर आप वहाँ आसानी से देख सकोगे जिस भी टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए। और अगर आपको वीडियो नहीं मिल रही है तो मुझे इमीडिएट मैसेज करिए, कुछ दिनों में मैं आपकी वो वीडियो बना के आपको दे दूंगा, चैनल पर मैं अपलोड कर दूंगा। चलिए मेरी तरफ से इतना ही, मिलते हैं कल सुबह की लाइव स्ट्रीम में। धन्यवाद, जय हिंद।